पेले सिद्धा ने साहिब श्री गुरू नानक दे महराजी दे पास इस सवाल रखिया कि आप जी दी जो पावन कुटर उचारन किता होया ए मूल मंतर है कि एस दे उपर जेडे व्या करन दे अर्थ करन दे जेडे शेट टंग ने उवी एस उपर टुक दे ने जा नहीं उना दे विच्चों दो जेडे आंग सान टंग सान उना दी आप विचार कर चुके सा पहला व्या करन दा अर्थ करन दा टंग ए हुंदै कि शब्दा नू व्या करन दे अनुसार पादशेद करना पादशेद करन तो पाव ए हुंदै कि वख्रो वख्रा करके उसदा उचारन करना क्योंके आम करके प्रत्न समय दे अंदर गुर्बानी दी जेडी लिखत है उलडी वार रूप दे विच होया कर दी सी सो इस परकार सत्कुरा ने अख्या के हाँ असी एस शेट तंगा नू इस मूल मंतर दे अंदर और गुर्बानी दे विच वरत्या होया है ता उस वेले सत्कुरा ने पहला एस पाद नू एक उवंकार नू पादशेद करके सुनाया उस तो बाद दूसरा जेडे पाद अर्थ शब्दां दे अर्थ उस दी विचार चालरी सी के प्रमेशर वाहिगुर्जी दा जेड़ा एक सुरूप है उ किस परकार है सजाती विजाती स्वैगत पेद रहत है और देश काल वस्तू परशेद रहत है कि ए जेड़िया चीज़ा उ प्रमेशर वाहिगुर्जी दी होंद नू वखरा नहीं कर सकतिया क्योंकि अपा जेडे मनुख हाँ अपना जेड़ा जीवन किसे ना किसे सीमा दे विचरेंदा है साड़ी सीमा कई वार पेंड तक हुंदी है साड़ी जेड़ी सीमा है उ आपो अपने अलाकें तक हुंदी है पर प्रमेशर वाहिगुर्जी सरव देशी है उस दी ऐसी होंद है कि जे प्रमेशर वाहिगुर्जी दा सुरूप किसे जगा दे उपर प्रगट भी हुंदा है सारगुण रूप दे अंदर ता प्रमेशर वाहिगुर्जी दा जेड़ा सुरूप निर्गुण है ओ फिर कटां कटां दे विचर समाया हुए जेस परकार प्रमेशर वाहिगुर्जी दे दो सुरूप ने एक सरगुन और एक निर्गुन जेड़ा निर्गुन सुरूप है ओ है गुना तीत गुना तो रहत जदों प्रमेशर वाहिगुरू चेतन सुरूप हुन देने दूसरा प्रमेशर वाहिगुरू जीदा सुरूप है सरगुन सरगुन सुरूप उसनु क्या जन्दा है जदो प्रमेशर वाहिगुरू संसार दे विच प्रक्ट हो करके किसे दा पला करना होवे संसार नू चंगे करम दे ले तोरना होवे जदो अपना रूप अवतारां दे रूप दे अंदर जया सादू महात्मा दे रूप दे अंदर संसार दे लियूँ दे ने उसनु क्या जन्दा है सरगुन सुरूप ते उसे तरह ही साहिव श्री गुरू नानक दे महराज जी पावन बचन कह रहान कि ऐ पाई सिदो जो प्रमेशर वाहिगुरू जी दा सुरूप है उसनु किसे भी प्रकार करके जेड़ी देश काल वस्तू है यह उसनु कटने सकती पाव देश किसे भी प्रकार करके प्रमेशर दी सीमा नहीं तै कर सकता